नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं, अगर आपके पास ICICI direct का अकाउंट है और आप बहुत हाई ब्रोकरेज पे कर रहे हैं तो आप कैसे अपने ब्रोकरेज प्लान को रिड्यूस कर सकते हैं, किस तरह से आप बेनिफिट उठा सकते हैं, कम ब्रोकरेज में आप स्टॉक्स को खरीद सकते हैं। तो बिना देरी के चले शुरू करते हैं आज का वीडियो। और सबसे पहले आपको करना क्या है कि आपको ICICI direct dot com की वेबसाइट पे जाना है। तो ICICI direct dot com जैसे आप ओपन करते हैं तो यहाँ पर आपको मिल जाता है लॉगिन करने का ऑप्शन। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक अपना डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट जो है वो ICICI direct के साथ नहीं ओपन करवाया तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप अपना डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ICICI direct के थ्रू ओपन कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको लॉगिन करना है। तो जैसे आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आपका यूजर आईडी, पासवर्ड और आपकी डेट ऑफ बर्थ या फिर पैन कार्ड डाल के आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर क्योंकि मेरा ऑलरेडी अकाउंट क्रिएटेड है ICICI direct के साथ में, तो यहाँ पर मैं लॉगिन कर लेता हूँ। और लॉगिन करने के बाद आपको बताता हूँ कि क्या ब्रोकरेज होती है, कैसे ब्रोकरेज सेलेक्ट करते हैं और कैसे अपने प्लान को आप सस्ता कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो मेरा डैशबोर्ड है वो लॉगिन हो चुका है। अब यहाँ पर आपके पास क्या है, बहुत सारे ऑप्शंस मिलते हैं जो हम आगे आने वाले वीडियोज में कवर करेंगे। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चूज ब्रोकरेज प्लान आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है select from various lower brokerage plan. तो आपको क्लिक here पे क्लिक करना है। तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो जो डिफॉल्ट प्लान है वो आ रहा है आई सिक्योर स्कीम, दूसरा है प्रीपेड प्लान जिसको नंबर ऑफ कितने कस्टमर ने सब्सक्राइब कर रखा है वो यहाँ पर आपको दिख रहा है। प्राइम प्लान, इसको लगभग तेरह लाख बाईस हजार लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है। तो इतने कस्टमर्स हैं जिन्होंने सब्सक्राइब कर रखा है। तो यहां पर अगर बात करें जो पहला प्लान है वो है आई सिक्योर प्लान, जो कि बाय डिफॉल्ट जब भी आप डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करते हैं तो आपका जो डिफॉल्ट प्लान होता है वो आई सिक्योर प्लान होता है। तो ये बेसिकली है क्या, इस पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो एक पॉपअप विंडो आ जाएगी। इसको आप नई विंडो में भी ओपन कर सकते हैं। मैं इसको नई विंडो में ओपन कर लेता हूं। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये प्लान जो है वो ओपन हो गया है और यहां पर आपको लगते हैं, नॉर्मल बता रहा हूं मैं आपको, पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। यहां पर ब्रोकरेज आप देखो कि पॉइंट फाइव फाइव परसेंट ब्रोकरेज लगती है आपको एक शेयर को बाय करने की। यहाँ पर डिफरेंट कंडीशंस भी हैं इनकी कि अगर आपका ट्रांजैक्शन जो है वो अप टू six thousand three hundred sixty four rupees तक है तो आपका, और आपका जो स्टॉक है वो दस रुपए की क्वांटिटी से ज़्यादा है तो आपका कितना लगेगा, दस रुपए की क्वांटिटी तक है तब कितना लगेगा। तो कुछ इनकी कंडीशंस है जो आप इसको पढ़ सकते हैं। मैं इसको लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन सेक्शन में दे दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो लोग ज़ेरोधा, अपस्टॉक्स या फिर एंजल ब्रोकिंग को यूज करते हैं तो वहां पर आपके मैक्सिमम ट्वेंटी रुपीज लगते हैं पर ट्रांजैक्शन, भले ही आप कितनी भी बड़ी ट्रेड कर लें, कितने भी ज्यादा शेयर्स खरीद लें, लेकिन वहां मैक्सिमम आपको ट्वेंटी रुपीज पे करने पड़ते हैं। और सबसे बड़ी बात, डिलीवरी में कोई चार्ज पे नहीं करना पड़ता अगर आप उनके साथ करते हैं। लेकिन यहां पर आप देखिए ये डिलीवरी की बात हो रही है, यानी कि ब्रोकरेज इन कैश, यानी कि अगर आप डिलीवरी में ट्रेड करते हैं तो भी आपको 0.55% पे करना पड़ता है एक सिंगल स्टॉक के लिए। तो ये तो बात हो गई आई सिक्योर प्लान की। अदर्स प्लान की बात करते हैं तो मैं वापस आ गया हूं, प्रीपेड प्लान पे चलते हैं। अगला प्लान जो है वो प्रीपेड प्लान अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर different kind of prepaid plan जो है वो दिए गए हैं। तो जो भी आप प्रीपेड प्लान सेलेक्ट करते हैं उसके रेस्पेक्ट में जो कैश का परसेंटेज है वो रिड्यूस हो जाएगा, 0.55% से 0.25% हो जाएगा। ऑप्शंस में पर लॉट आपका कितना चार्ज लगेगा वो आ जाएगा। करेंसी फ्यूचर्स में पर ऑर्डर कितना लगेगा वो आ जाएगा। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्वेंटी रुपीज आ गया है जैसे। तो इस तरह से आप क्या है कि पहले प्रीपेड ब्रोकरेज प्लान लेकर भी आप कर सकते हैं, जो बहुत हाई वॉल्यूम पे ट्रेड करते हैं वो लोग प्रीपेड ब्रोकरेज प्लान भी रखते हैं। लेकिन यहाँ पर अभी क्या है कि कंपनी ने एक प्राइम प्लान लॉन्च किया था, तो प्राइम प्लान जो लॉन्च किया था उसमें क्या है कि बहुत ज्यादा लोगों ने सब्सक्राइब किया। जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ सबसे ज्यादा कस्टमर ने प्राइम प्लान ही बाय किया है। तो यहाँ पर ये प्राइम प्लान है क्या, तो आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये प्राइम प्लान बहुत सस्ता है, टू नाइनटी नाइन रुपीज का प्लान है। अगर आप ये लेते हैं तो आपको प्लस जीएसटी अठारह परसेंट पे करना पड़ता है, तो मोटा मोटा तीन सौ चौवन रुपए के आसपास आपको साढ़े तीन सौ रुपए के अराउंड आपको पे करने पड़ेंगे विद जीएसटी। उसके बाद क्या हो जाएगी, पॉइंट टू सेवन परसेंट कैश में हो जाएगा, मार्जिन में पॉइंट जीरो टू सेवन परसेंट है, फ्यूचर में पॉइंट जीरो टू सेवन परसेंट है। इस तरह से लॉट के आगे दिया हुआ है। और सबसे बड़ी बात, ये जो प्लान होता है ये वन ईयर के लिए वैलिड होता है। मैं एक बार स्क्रॉल डाउन करता हूं तो यहाँ पर आप देखिए, this scheme validity for all the prime plan is one year. तो यहां पर अगर आपने ये प्लान सेलेक्ट किया सपोज करो लेने के लिए, तो ये वैलिडिटी जो होगी आपकी एक साल के लिए वैलिड वैलिड होगी। यानी कि एक साल तक अगर आप कोई शेयर बाय और सेल करते हैं तो आपकी ब्रोकरेज कितनी लगने वाली है, इसके हिसाब से कैलकुलेट होने वाली है। नाइन नाइनटी नाइन का प्लान लेते हैं तो पॉइंट टू टू परसेंट जो है वो लगेगा कैश में। अगर आप वन थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का लेते हैं तो पॉइंट एटीन परसेंट का लगेगा। इसी तरह से टू थाउजेंड नाइन हंड्रेड नाइनटी नाइन का अगर लेते हैं तो आपको पॉइंट वन फाइव परसेंट का कैश में लगेगा। बाकी का आगे डिटेल्स दी हुई है। तो अभी मैं आपको एक प्लान परचेज करके बताता हूं कि आपको करना कैसे है। सिंपली आपको जैसे 299 का प्लान लेना है, ये वन ईयर के लिए वैलिड रहेगा और चार्जेस जो लगेंगे वो पॉइंट टू सेवन परसेंट के हिसाब से लगेंगे अगर आप कैश में लॉन्ग टर्म के लिए लेते हैं। तो अगर आप 299 का प्लान खरीदते हैं तो सिंपली आपको प्लान सेलेक्ट करना है, स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है, यहाँ पर आप आपको सबमिट पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपके पास रिलेशनशिप कोड है, अगर आपका कोई रिलेशनशिप मैनेजर है जो आपको असाइंड है तो आप उसका कोड यहाँ डाल सकते हैं। तो यहाँ पर कोड डालने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास वापस से टर्म्स एंड कंडीशंस का जो बॉक्स है वो ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आपकी टर्म्स एंड कंडीशंस दी हुई है कि 299 का प्लान और बाकी सारे प्लान अगर आप लेते हैं तो आपको क्या क्या चीजें मिलेगी। यहाँ पर एक चीज और समझने की जरूरत है कि आप देखेंगे कि minimum brokerage in delivery segment will be rupees twenty five और zero point 0.75% of turnover whichever is lower. तो या तो पच्चीस रुपए होगी या पच्चीस रुपए से कम भी हो सकती है, डिपेंड ऑन कि आपने कितनी क्वांटिटी बाय करी है। एसईपी सेगमेंट में क्या होगा, ये प्राइस अलग होगी, तो ये दिया हुआ है। तो एक टेबल यहां प्रेजेंट की गई है, following is the minimum brokerage charge. ठीक है, आपने एक प्लान तो ले लिया सस्ता करने के लिए, लेकिन मिनिमम ब्रोकरेज कितनी लगेगी? तो यहां पर लिखा हुआ है कि अगर आपने 299 का प्लान लिया है और आप ट्रांजेक्शन करते हो 9000 तक का, यानी कि नौ हजार दो सौ उनसठ रुपए जो यहां पर दिया हुआ है कि transaction up to rupees nine thousand and two hundred and fifty nine rupees तक का अगर आप करते हो ट्रांजेक्शन, तो आपके मिनिमम जो ब्रोकरेज है वो लगेगी रुपीज ट्वेंटी फाइव और zero point seven five percent whichever is lower. अगर आप इससे ज्यादा करते हैं तो फिर आपकी कैसे लगेगी, आपका जो परसेंटेज है, जो आपने ब्रोकरेज प्लान सेलेक्ट किया है उसके रेस्पेक्ट में जो भी कैश का परसेंटेज है उसके हिसाब से लगेगा। एसईपी में बात करते हैं तो मिनिमम जो आपकी वैल्यू है टू नाइनटी नाइन रुपीज के लिए वो है तीन हजार सात सौ तीन, यानी कि three thousand seven hundred three rupees. यहाँ पर रुपीज टेन और zero point seven five percent whichever is lower लगेगा। सेम वे में मार्जिन सेगमेंट में आपकी एक दी हुई है कि fifty five thousand and five hundred and fifty five पे रुपीज फिफ्टीन और two point five percent whichever is lower, तो ये चार्जेस लगेंगे। ये टू नाइनटी नाइन के है, नाइन नाइनटी नाइन के रेस्पेक्ट में और बाकी सभी के रेस्पेक्ट में यहाँ दी हुई है वैल्यू, तो ये आप देख सकते हैं। अगला है penny stocks, bonds and NCDs brokerage will be same as cash brokerage rate in prime plan. ठीक है, तो ये सारी की सारी आप कंडीशंस यहाँ पर पढ़ सकते हैं। उसके बाद जब आप यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है I agree का, तो आपको I agree करना है। तो आप I agree करने के बाद आप क्या कर सकते हैं, सबमिट पे क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको सबमिट पे क्लिक करना है, तो आप चेक कर लीजिए। चेक करने के बाद आपको सबमिट पे क्लिक करना है। अब यहां पर आ गया है you have selected the prime brokerage plan of rupees two ninety nine, amount of rupees three hundred and fifty two rupees and eighty two paisa including GST will be debited from your linked bank account towards prime plan charges. तो यहां पर मैं आपको बता दूं, क्योंकि मेरा जो डीमेट और ट्रेडिंग अकाउंट है वो मेरे बैंक अकाउंट के साथ में ही है, यानी ICICI बैंक अकाउंट है। अगर आपने कोई दूसरा बैंक अकाउंट लिंक किया है तो उससे कट जाएगा, लेकिन मेरा मानना यहां पर यह है कि अगर आप ICICI के साथ जाते हैं तो आप डीमेट, ट्रेडिंग और बैंक अकाउंट तीनों थ्री इन वन एक साथ खुलाओ, बहुत ईजी हो जाता है, कन्वीनियंस हो जाता है। जैसे मुझे कोई अब गेटवे वेटवे पे नहीं जाना, सिंपली क्या करना है, अगर मैं जैसे ही यस करता हूं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि एक ओटीपी आ रहा है, OTP has been sent to your registered mobile number. तो जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी मेरे पास आ चुका है, मैं यहाँ पर ओटीपी एंटर करके सबमिट ओटीपी पे क्लिक करता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो प्लान है वो परचेस कर लिया है। परचेस करने के बाद अब आपके पास होगा क्या कि जैसे ही ये प्लान एक्टिवेट होगा तो आपको दूसरे दिन से यहाँ दिखना शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर अब आपको इसको चेक कैसे करना है, तो उसके लिए आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और यहाँ पर आपको प्लान हिस्ट्री के अंदर दिख जाएगा कि 10 अगस्त को ये मैंने किया है प्राइम 299 का प्लान। स्कीम अप्लाइड जो है वो 11 तारीख से यानी अगले दिन से होगी। पेंडिंग है अभी स्टेटस, जैसे ही तो पेमेंट क्लियर हो जाएगा ऑटोमेटिक यहाँ पर ये।
जो प्लान है वो चेंज हो जाएगा। ऑटो रिन्यूअल यस है तो ये ऑटो रिन्यूअल जो है वो ऑटोमेटिकली हो जाएगा अगले साल अगर आप इसको कैंसिल नहीं करेंगे तो। तो इसको अगर आपको चेंज करना है, अगले साल इसको नहीं पे करना है, तो आप क्या कर सकते हैं, वापस से जाके जो मैंने आपको बताया कि ऊपर जाना है वापस, तो जैसे ही प्राइम प्लान अभी हमारा सेलेक्ट हो जाएगा, अभी पेंडिंग आ रहा है स्टेटस, तो उसके बाद में आपको फ्यूचर में चेंज करना है तो यहाँ चेंज प्लान पे क्लिक करके यहाँ से जो भी प्लान चेंज करना है वो आप प्लान चेंज कर सकते हैं। तो I hope यहाँ पर आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी कि किस तरह से अगर आपका जो ब्रोकरेज प्लान है वो आपको चेंज करना है तो किस तरह से आप ब्रोकरेज प्लान चेंज कर सकते हैं और सस्ती ब्रोकरेज में आप अपने स्टॉक्स को लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह की वीडियो हम आपके लिए लाते रहते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ।